करते रायसेन से बड़ी खबर, पर्यटक स्थल महादेव पानी के पास एक बड़ा हादसा हुआ है। भोपाल से पहुंचे तीन बच्चों की बहने की खबर मिल रही है। हालांकि आपको बता दें कि दो बच्चों बालिग की तलाश अब भी जारी है और सुबह छह बजे से उसकी तलाश में एक बार फिर से रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। एस डी आर एफ जिला प्रशासन इस वक्त मौके पर मौजूद है। नाबालिग की तलाश के लिए सुबह से ही रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। महादेव पानी जो कि एक बड़ा पर्यटन स्थल है, बड़ी संख्या में मानसून के समय यहाँ पर लोग प्राकृतिक सौंदर्य को निहारने के लिए पहुंचते हैं, लेकिन अपनी जान भी जोखिम में डालते हैं। और ऐसे में पहली बार नहीं है, इसके पहले भी यहाँ कई बड़े हादसे हो चुके हैं। नदियों के तेज बहाव के बीच लोग पहुंचते हैं, नहाते हैं और उसी बीच जब तेज बहाव में बह जाते हैं तो कई हादसे हो जाते हैं। लेकिन ऐसे में प्रशासन की ओर से आज तक यहाँ पर सुरक्षा के कोई पुख्ता इंतजाम नहीं किए गए हैं। ऐसा ही हादसा एक बार फिर से हुआ जहां तीन बच्चे बह गए, दो बच्चों का सुरक्षित रेस्क्यू कर लिया गया, उन्हें बचा लिया गया। एक नाबालिग लापता है जिसकी तलाश अभी भी जारी है। सुबह छह बजे से रेस्क्यू ऑपरेशन एक बार फिर से शुरू किया गया। एस डी आर एफ जिला प्रशासन इस वक्त मौके पर मौजूद है और सीधे आपको तस्वीरें भी हम दिखाएंगे। हमारे वक्त मौजूद है महादेव पानी की सीधी तस्वीरें। सूरज देखिए, पहली बार नहीं है, मालूम है प्रशासन को भी कि मानसून में यहाँ पर बड़ी संख्या में पर्यटक पहुंचते हैं, लेकिन फिर भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम आज तक यहाँ पर नहीं किए गए। और ऐसा ही एक हादसा फिर से हुआ, अभी भी रेस्क्यू चल रहा है। आपके पास फिलहाल क्या कुछ अपडेट और तस्वीरें भी जरा दिखाइएगा दर्शकों को।
देखिए जय, रेस्क्यू पूरा हो चुका है और कल सुबह उस युवक की जो शव है वो बरामद कर लिया है। करीब एक किलोमीटर दूर, यानी घटनास्थल से करीब एक किलोमीटर दूर सबको बरामद किया है एस डी आर एफ टीम ने और उसको पोस्टमार्टम के लिए हमीदिया अस्पताल भी भेज दिया गया है। ये वो पीछे आप झरना देख रहे हैं, ये वो झरना है। खासतौर से बरसात में हम देखते हैं कि कई जो झरने स्थल हैं वो प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर होते हैं और कई स्थानों पर पथरीले बड़े बड़े चट्टानों जैसे पत्थर होते हैं और खासतौर से जब पानी का बहाव होता है तो एक प्राकृतिक सौंदर्य देखने को ही बनता है। शायद यही कारण है कि ये जो खासतौर से महादेव पानी के पहले एक धोबी घाट इसे कहा जाता है। स्पष्ट तौर पर यहाँ पर प्रशासन ने समझाइश भी दी है, कई बड़े बड़े अक्षरों में भी लिखा है कि झरने में जब बहाव तेज हो तो पानी में ना जाए, लेकिन कई बार जो युवा रहते हैं वो अति उत्साह का परिचय देते हैं और यही कारण है कि इस प्रकार का घटनाक्रम घटित होता है। ये पूरा इलाका देख रहे हैं, यहाँ पर यदि बात करें तो कल करीब जिस तरीके से जो स्थानीय लोग बता रहे हैं पांच से सात हजार की भीड़ थी, यानी बड़ी संख्या में यहाँ पर जो लोग हैं वो पिकनिक मनाने पहुंचे थे। पूरे आसपास के क्षेत्र के करीब जो है पांच से सात हजार लोग यहाँ पर पहुंचे थे और प्रशासन लगातार समझाइश भी दे रहा था कि जब पानी का बहाव तेज हो उस दौरान पत्थरों से दूर रहें।
लेकिन यही कारण है कि जो समझाइश के बावजूद भी ध्यान नहीं दिया गया। और ये पूरा इलाका भी अपने सहयोगी से कहूँ वो दिखाएं किस तरीके से यहाँ पर अभी भी आप सकते हैं कि कितनी भीड़ होगी, चाहे भुट्टे के पैकेट्स हों, बाकी खाने पीने की चीजें हों, नजर आ रही हों, ये यहाँ पर अभी भी नजर आ रही हैं, क्योंकि बड़ी संख्या में, हजारों की संख्या में लोग पहुंचे थे। पुलिस तब से ही मौजूद है, अभी भी पुलिस मौजूद है और साफ तौर पर इस इलाके में किसी को नहीं आने दिया जा रहा है, क्योंकि ये वो इलाका है कि खासतौर से ऊपर के क्षेत्र में पानी गिरता है तो एकदम से पानी आता है, यानी कि आप समझ भी नहीं पाते हैं कि पानी कहाँ से आ रहा है और कितनी गति से आ रहा है। शायद यही कारण है कि एकदम से जब पानी आता है तो यहाँ बहाव की स्थिति बढ़ जाती है और यही कारण है कि इस तरीके के हादसे बढ़ते हैं। लेकिन लगातार प्रशासन समझाइश देता है, पुलिस की टीम भी यहाँ पर मौजूद है और ये पूरा जो इलाका है खासतौर से बरसात के समय, चाहे महादेव पानी की बात हो जो कुछ ही दूर पर है, और ये वो घाट है, घटना स्थल है जहाँ पर एक घटना हुई है, तो खासतौर से समझाइश भी दी जाती जाए कि यदि आपको प्राकृतिक सौंदर्य के साथ आनंद लेना है तो कम से कम अपनी सुरक्षा भी करते जाएं और अपनी सुरक्षा के साथ साथ अपनों की सुरक्षा भी बहुत जरूरी है, क्योंकि हमें प्रकृति के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी। यदि जब बारिश तेज होती है तो कहीं ना कहीं हमें इन सब चीजों का ध्यान रखना होगा कि परिवार के साथ पहुंचते हैं, पानी का बहाव तेज है, तो जो गाइडलाइन तय की गई है कम से कम उनका ध्यान रखा जाए ताकि किसी प्रकार की अनहोनी ना हो पाए। जय।
एक बार फिर से जरा जानकारी दीजिए बच्चे को लेकर, क्योंकि आपने ये कहा कि रेस्क्यू पूरा हो चुका है, तो क्या बच्चे के शव को निकाल लिया गया है, रेस्क्यू यहाँ पे कंप्लीट कर लिया गया है? और आने वाले वक्त के लिए, क्योंकि जैसा कि आप कह रहे हैं कि यहाँ पर चेतावनी बोर्ड लगाया गया है प्रशासन की ओर से, लेकिन फिर भी लोग मानने को तैयार नहीं है, तो आने वाले वक्त में ऐसे हादसे ना हो उसके लिए क्या कुछ उचित कदम उठाए जाएंगे?
देखिए, खासतौर से जो स्थानीय पुलिस रहती है उसकी टीम यहाँ पर मौजूद रहती है कि झरना जब तेज रहता है तो उस समय जो खासतौर से पत्थरों के आसपास लोग इकट्ठे ना हो, जमावट ना हो। और जो रेस्क्यू की बात है वो सुबह सुबह जो युवक का शव बरामद कर लिया है, इसका नाम विधान बताया जा रहा है और वो सब जो है पोस्टमार्टम के लिए भोपाल हमीदिया अस्पताल भेज दिया गया है। हालांकि अभी भी एस डी आर एफ की टीम यहाँ पर मौजूद है, आप यदि तस्वीरों में देख पा रहे हो तो पुलिस की टीम भी यहाँ पर मौजूद है। तो तमाम जो स्थानीय पुलिस प्रशासन है, एस डी आर एफ के पदाधिकारी हैं, वो यहाँ पर मौजूद हैं और किस प्रकार से आने वाले समय कोई घटनाक्रम ना हो उसको लेकर क्या व्यवस्था कर सकते हैं, इसको लेकर आप देखिए मैं तस्वीरों में दिखाता हूँ। तमाम जो जिला प्रशासन का अमला है, पुलिस प्रशासन का अमला है, एस डी आर एफ की टीम है, वो यहाँ पर अभी भी मौजूद है। और ये वो निचला हिस्सा है, यदि मैं अपने सहयोगी से कहूँ वो दिखाएं, खासतौर से जब बहाव बढ़, बढ़ता है तो यहीं पर ज्यादा जमघट होती है और यही कारण है हादसे भी न्योते देते नजर आते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं चुनौती बड़ी है, सावधानी रखना होगा और खासतौर से बरसात के समय इस झरने की बात ही नहीं, भोपाल के आसपास कई ऐसे बड़े झरने होते हैं जहां पर लोग पहुंचते हैं। इंदौर के आसपास पाताल पानी है, अमरगढ़ भोपाल के पास है, तो कई स्थान ऐसे होते हैं जहां समझाइश तो दी जाती है लेकिन कहीं ना कहीं युवा जो है वो जोश में होश खो बैठते हैं और यही कारण है कि इस प्रकार के जो हादसे हैं वो होते नजर आते हैं। जय।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका सूरज, ये तस्वीरें हम तक पहुंचाने के लिए, जानकारी के लिए। लेकिन देखिए एक बार फिर से आप अंदाजा लगाइए कि पानी कितना गहरा यहाँ पर रहा होगा और क्योंकि कल रविवार का दिन था, ऐसे में बड़ी संख्या में पर्यटक यहाँ पर इस प्राकृतिक सौंदर्य को निहारने के लिए पहुंचे थे और उसी समय यह हादसा हुआ। हालांकि आज सोमवार है और क्योंकि कल एक बड़ा हादसा हुआ था इसलिए टीमें यहाँ पर तैनात कर दी गई है। यहाँ पर आने के लिए अब किसी को भी रोका जा रहा है, मनाही की गई है। लेकिन ये वाकई में सच है कि लोग खुद अपनी जान से खिलवाड़ करते हैं। प्रशासन की तरफ से कई बार चेतावनी दी जाती है, समझाइश भी दी जाती है, लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं और उसी के चलते कई बड़े हादसे यहाँ पर हो जाते हैं। फिलहाल तस्वीरें देखिए, टीमें अभी भी तैनात है और एक अपडेट आपको दे दें कि दो बच्चों को रेस्क्यू किया गया है। एक बच्चे का रेस्क्यू पूरा हो चुका है लेकिन उसका शव बरामद किया गया। तस्वीर आप देखिए, इस घटना के बाद से ही यहाँ पर एस डी आर एफ की टीम और प्रशासनिक अमला अभी भी मौके पर मौजूद है। और इधर मुंबई।